गाइस, आज की वीडियो में आपको डिस्कस करने वाला हूँ technical SEO. Technical SEO होता क्या है, what is technical SEO, और आज के इस वीडियो में आपको पूरा एक्सप्लेन करूँगा technical seo को पूरा एंड डिटेल में एक्सप्लेन करने वाला हूँ, जिससे आपको पूरा डाउट क्लियर हो जाएगा कि technical seo होता क्या है, what is technical SEO, technical SEO work कैसे करता है, अपनी website को कैसे अप्लाई करना चाहिए technical SEO, technical SEO की लिस्ट क्या क्या पॉइंट आते हैं लिस्ट में technical seo की, वो भी मैं आपको डिस्कस करने वाला हूं। और what is technical SEO के बारे में भी आपको डिटेल में बताने वाला हूं। तो वीडियो कंटिन्यू लास्ट तक जरूर देखें। मैं टेक्निकल यूट्यूब चैनल में आपका welcome है। ओके गाइस, करते हैं वीडियो स्टार्ट। टेक
रेड कलर की सब्सक्राइब बटन को दबाएं, बेल आइकन को प्रेस करें, ऑल पर क्लिक करें, जिससे मेरी लेटेस्ट वीडियो आपको नोटिफिकेशन में मिल जाएगी।
Technical SEO काफ़ी लोगों ने डिस्कस किया होगा, on page SEO, off page SEO, but technical SEO के बारे में किसी ने भी डिस्कस नहीं किया होगा। काफ़ी कम लोग हैं जो technical seo के बारे में इंफॉर्मेशन देते हैं, क्योंकि technical SEO मेन पॉइंट रहता है google पे रैंक करने के लिए, क्योंकि इफेक्ट पड़ता है technical seo से। Technical SEO में क्या लिस्टिंग रहती है, क्या होता है technical seo, कैसे आपको अपनी website में technical SEO अप्लाई करना चाहिए, इस वीडियो में आपको डिटेल बताने वाला हूँ। वीडियो को अगर आप बिगिनर हैं, अगर आप बिगिनर हैं, आपको टेक्निकल का information नहीं है, technical SEO का information नहीं है, तो आप वीडियो को कंटिन्यू लास्ट तक जरूर देखें। इस वीडियो से आपका पूरा डाउट क्लियर हो जाएगा, technical SEO, technical SEO का पूरा डाउट क्लियर हो जाएगा। ओके गाइस, ओके गाइस, ये है technical SEO. Technical SEO क्या है, what is technical SEO? Technical SEO refer to website and server optimization that help search search engine spider and crawler indexing your site more effective to help improve and और आप इजीली google पे रैंक कर सकते हैं। ट्रैफिक कितना आ रहा है, रैंकिंग कैसी है, ये क्या कहलाता है technical SEO. Technical SEO refer to website, मतलब रिफर कर रहा है to website and server optimization. जहाँ भी आपने होस्टिंग परचेज की है तो सर्वर ऑप्टिमाइजेशन होना चाहिए। At that help search engine, search engine के हेल्प से आप रैंक कर सकते हैं। बट आपको क्या क्या परफॉर्मेंस रखना है, क्रॉलर हुआ एंड इंडेक्सिंग हुआ, crawler and indexing for crawler and indexing your site, मतलब आपकी जो साइट है प्रॉपर तरीके से क्रॉलर आना चाहिए रीड करने एंड इंडेक्सिंग होना चाहिए हर एक पेज। उससे क्या होगा, more effective to help improve your site ranking, मतलब इम्प्रूव होगी आपकी साइट रैंकिंग के लिए। ये हो गया technical SEO. ये होता है technical SEO जिससे आप इजीली google पे रैंक कर सकते हैं और इसका बहुत बेसिक फैक्टर है एंड जिससे आप इजीली रैंक कर सकते हैं, क्योंकि Technical SEO मेन पॉइंट होता है SEO के लिए, क्योंकि आपने डिस्कस किया होगा on page SEO, off page SEO and backlink create किए होंगे, काफ़ी ज़्यादा बैकलिंक क्रिएट की होंगी जिससे वो ऑफ पेज SEO, बट आपने Technical SEO नहीं किया। काफ़ी लोग Technical SEO अप्लाई नहीं करते, डायरेक्ट website को and on page SEO और पेज को ऑप्टिमाइजेशन करना एंड पेज में कंटेंट डालना, आर्टिकल डालना, इंटरलिंकिंग करना, ये सब क्या ऑन पेज या ऑफ पेज SEO का इफेक्ट पड़ता है। बट Technical SEO क्या है, Technical SEO में चेक लिस्टिंग, लिस्टिंग क्या क्या आ जाती है इस वीडियो में, ये देखो friends, make sure you are using HTTPS। क्या होता है, काफ़ी लोग बिगिनर रहते हैं, उसको HTTPS and HTTP difference नहीं पता। HTTPS और HTTP में क्या डिफरेंस है आज इस वीडियो में भी डिस्कस हो जाएगा कि ये make sure you are you using, अगर आप HTTPS and enable करते हैं, अगर आप wordpress में या blogger पे हैं तो आप HTTPS enable करते हैं तो google की एंड नज़रिए से आप बहुत अच्छा करते हैं, क्योंकि HTTPS सिक्योरिटी रहती है, आपकी website सिक्योरिटी है एंड ईजिली google उसको ट्रैक करता है। HTTP में भी सिक्योरिटी रहती है, बट आपका SSL सर्टिफिकेट नहीं मिलता। जब आपकी website में HTTPS लगता है, जब आपका SSL का सर्टिफिकेट आपके पास रहता है, वो भी वैलिड सर्टिफिकेट। तो इससे क्या होता है, google जब आपका क्रॉलर आता है तो उसको रीड करता है, URL को रीड करता है, तो वो रीड करता है तो HTTPS को भी रीड करता है, तो वो उसी में चेक कर लेता है कि इसमें आपको SSL सर्टिफिकेट इनेबल किया है कि नहीं किया। तो इससे क्लियर हो जाता है, इससे क्लियर हो जाता है कि HTTPS and HTTP में क्या। हाइपर टेक्स्ट HTTPS का फुल फॉर्म होता है hyper text transfer protocol security and HTTP का होता है हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल। ये डिफरेंस रहता है, फुल फॉर्म होता है। आप इजीली क्या रैंक नहीं कर सकते, इसलिए आपको अगर आप blogger पे हैं तो आपको HTTPS enable करना चाहिए एंड अगर आप wordpress में तो आपको भी HTTPS enable करना चाहिए, जिससे आपकी website में वैलिड दिखेगा। वैलिड कैसे दिखेगा मैं आपको लास्ट में क्लियर करूंगा, तो वीडियो को कंटिन्यू लास्ट तक जरूर देखें, जिससे आपको HTTPS का पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा, कैसे शो होता है आपकी website में, जिससे उसका आपको डाउट क्लियर हो जाएगा कि ये मेरी website में अभी इनेबल हुआ है कि नहीं हुआ। ओके गाइस, सेकेंड पॉइंट है जो check for duplicate and of your site in, in Google index. अगर आपकी website या ब्लॉग पे डुप्लीकेट एंड कंटेंट है तो of your site in Google indexing. Google index नहीं करेगा, इसलिए आपको डुप्लीकेट कंटेंट नहीं डालना। Check for duplicate and versions for of your site in Google index. Google duplicate content को इंडेक्स नहीं करता, काफ़ी टाइम लगता है उसको, आपको एक्सपेंड करना पड़ता है, प्लगनिज्म चेक करना पड़ता है, उसके बाद गूगल इंडेक्स होता है। ये आपका technical seo के पॉइंट ऑफ व्यू से है। Check for duplicate versions and for your site and Google indexing. Okay guys, होता है कि find and fix crawler error. कोई क्रॉलर एरर तो नहीं है, क्या प्रॉब्लम है, कैसे फाइंड करना है, क्रॉलर फाइंड इन। जो थर्ड पॉइंट है find and fix crawler error. Crawler error को आपको कैसे फाइंड करना है मैं आपको लास्ट में डिस्कस करने वाला हूँ, वो भी प्रैक्टिकल बताने वाला हूँ कि आपको क्रॉलर एरर को कैसे फाइंड करना है, जिससे आप इजीली गूगल पे इंडेक्स हो सकते हैं और इजीली आप रैंक कर सकते हैं, क्योंकि ये technical seo की चेक लिस्टिंग है कि आपको अपनी website में इम्प्रूव करना है। Find and fix crawler error, error को आपको फाइंड करके इसको रिमूव करना है, क्योंकि ये भी seo का पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इफेक्ट करता है। आपकी website में इंप्रेशन आएगा, रैंकिंग होगी, पोजीशन आएगा। इससे क्या होगा कि क्रॉलर जब आपकी website को आसानी से ईजिली रीड करेगा तो आपको ईजिली रैंक होने में ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी। तो फाइंड एंड फाइंड करना पहले कि एरर क्या है, फिर उसको फिक्स करना, fix crawler error, crawler error को फिक्स करना है। ओके गाइस, फिर आ जाता है आपका five point fix broken internal and outbound links. होता क्या है, कैसे फिक्स करना है, क्या है आपको बैकलिंक क्रिएट करते समय जब आपके पास ब्रोकन इंटरनल लिंक आ जाती है तो उसको आपको कैसे रिमूव करना है, कैसे फिक्स करना है, वो भी मैं आपको लास्ट में प्रैक्टिकल में बताने वाला हूँ। आज अब मैं आपको डिस्कस करने वाला हूँ कि आपको यह पॉइंट इंफॉर्मेशन होना चाहिए और इस पॉइंट को आपको अप्लाई करना है आपकी website पे। Okay guys, fix broken internally and outbound links होता क्या है, कैसे आपको इसको एंड फाइंड करना है, फिर फिक्स करना है। एंड आपका हो गया सिक्स पॉइंट है find and fix H T T P and links on H T T P S page. आपको मैंने फर्स्ट में ही डिस्कस कर दिया कि फाइंड एंड फिक्स करना है आपको H T T P links on H T T P S पर। आपको रीडायरेक्ट करके कैस एस एस एल का सर्टिफिकेट इंस्टॉल करके इनेबल करके आपको अपने ब्लॉग या website पर H T T P S page enable करना है। ये कंपलसरी है आपको technical seo के पॉइंट ऑफ व्यू से। Make sure that your website is a mobile friendly, क्योंकि मोबाइल फ्रेंडली आपका काफ़ी लोग यूज़र आजकल मोबाइल से सर्चिंग ज़्यादा हो रही, एंड्रॉयड मोबाइल से सर्चिंग ज़्यादा हो रही, क्योंकि जब आप कहीं भी जाते हैं, जब किसी का वेट करते हैं तो आप मोबाइल पे ही कुछ कुछ सर्च करते हैं, तो इसलिए मोबाइल के यूज़र एंड कंपैरिजन डेस्कटॉप के यूज़र से मोबाइल की यूज़र इंक्रीज़ हैं, इसलिए आपको मोबाइल फ्रेंडली थीम यूज़ करना है, टेम्पलेट यूज़ करना है, जिससे आप इजीली मोबाइल पर ओपन कर सकें और इजीली आप उस पर वर्क कर सकते हैं। मेन पॉइंट आ जाता है कि जो भी टेम्पलेट या थीम यूज़ करना है तो वो मोबाइल फ्रेंडली होना चाहिए। अगर आपके पास एंड परचेस करना चाहते हैं तो आप ए एम पी थीम्स का यूज़ कर सकते हैं, जिससे वो फास्टली ओपन होती है गूगल एंड मोबाइल पे या डेस्कटॉप पे। A M A M P theme रहती है जो बेस्ट थीम रहती है, जिससे आप इजीली रैंक भी कर सकते हैं और ये उसमें फास्टली ओपन होती है। बट आपको मोबाइल फ्रेंडली थीम यूज़ करना है। अब मोबाइल फ्रेंडली थीम आपको कैसे बनानी है, आपको नॉर्मल एनिमेशन यूज़ करना है एंड जो अगर आप blogger पे हैं तो आपको इमेज है जो कंप्रेस करके अपलोड करना चाहिए, जिससे आपका मोबाइल की कहा जाए तो डेस्कटॉप एंड मोबाइल फ्रेंडली पे जो जब कोई यूज़र आपकी website पर विजिट करे तो फास्टली ओपन हो। ओके गाइस, ये पॉइंट थे। अब बात आती है कि आपको find find and fix crawler error को कैसे आपको फाइंड करना है। ओके गाइस, अब मैं आपको बताऊंगा कि आपको using H T T P S और एच टी टी पी क्या डिफरेंस है, क्या होता है आपकी website में, कैसा होता है, क्या दिखता है, मतलब कैसे दिखता है, कैसे आपको पता चलेगा यह वैलिड है नहीं वैलिड है, कैसे आपको चेक करना है। Okay guys, H T T P and H T T P S पर क्या इफेक्ट पड़ता है। आप किसी भी website पर जब विजिट करेंगे, मैं आपको यूट्यूब में ही ले जाता हूँ, यूट्यूब की website है, ये प्लेटफॉर्म है, इसमें मैं जब इस पर यहाँ पर आपको इस पर आपको क्लिक करना है तो आपके सामने आपके सामने ये ऑप्शन आ जाएगा। इसमें लिखा रहेगा con and connection is secure and your information, for example notification block है and block by administrator and sound है, ऑटोमेटिकली डिफ़ॉल्ट है, और यहाँ पर लिखा है सर्टिफिकेट, ये रहता है एस एस एल सर्टिफिकेट यहाँ पर वैलिड है। ये साइट है जो सिक्योरिटी है, वैलिड एंड कुकीज़ एंड आपका कितना बार यूज़ कर दिया आपको पता ही होगा कुकीज़ क्या होती है, व्हाट इज़ कुकीज़. अब मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करूंगा, क्योंकि अगर मैं कुकीज़ के बारे में इस वीडियो में डिस्कस करूंगा क्योंकि कुकीज़ से ही बहुत बड़ा पार्ट है, इसलिए मैं इसको बता नहीं रहा हूँ। साइट सेटिंग, यहाँ से आप साइट की सेटिंग भी कर सकते हैं, बट आपको इस वीडियो में मैं आपको डिस्कस करने वाला था सर्टिफिकेट वैलिड। अगर आपकी website या ब्लॉग पर एच टी टी पी है तो वो क्या करेगा, यहाँ पर नॉट वैलिड दिखाएगा, सर्टिफिकेट पर नॉट वैलिड। और अगर आपके ब्लॉग या website पर एच टी टी पी एस है तो आपको यहाँ पर दिखाएगा क्या, एंड वैलिड, जो इस तरफ दिखा रहा है ये वैलिड है, सिक्योरिटी website है। एंड यहाँ आपको गूगल सर्च कंसोल में आना है, क्रॉलर को अगर फाइंड करना है कि क्रॉलर पे कोई एरर तो नहीं है, कैसे फिक्स करना है, तो आपको गूगल सर्च कंसोल में जाना है उसी अकाउंट पर, और यहाँ से आके आपको चेक करना है। यहाँ पर आपको कवरेज पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पर रहेगा error and valid with warning, valid and excluded, and यहाँ आपको आपको हर एक सॉल्व करना है। तो आप कैसे करना है, यहाँ से आप जब एरर पर सेलेक्ट करेंगे तो आपके सामने अगर कुछ एरर होगी तो यह ऑप्शन आपको यहाँ पर आने लगेगा, किस पेज पर एरर है, क्या पॉइंट है, एंड वैलिडेशन क्या है एंड ट्रेंडिंग क्या है, आपको ट्रेंड सब कुछ एनालिसिस हो जाएगा। एंड पेज का आपको फाइंड भी कर सकते हैं, यहाँ पर आपको फाइंड कर सकते हैं नॉट फाउंड 404 की टू पेज पर एरर है, तो आपको कैसे सॉल्व करना है, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो आप उस पेज की यूआरएल पर चले जाएंगे जहाँ पर 404 की एरर है। ये देखो फ्रेंड्स, यहाँ से आपको उस पेज की लिंक मिल जाएगी और आप इजीली उस पेज को ट्रैक कर सकते हैं और आप एरर को रिमूव कर सकते हैं। अगर आपके पास 404 की एरर है या एरर है विथ वार्निंग है तो आप यहाँ से इजीली फाइंड कर सकते हैं। google से ही आप सब कुछ फाइंड करेंगे, आपको कोई थर्ड पार्टी टूल्स यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। आप इजीली google से ही आप फीडबैक पूछ सकते हैं कि website में क्या एरर है, कैसे इसको सॉल्व करना है, जिससे आप इजीली google पर रैंक कर सकते हैं। ये बेसिक पॉइंट थे technical seo के, जिससे आपको पूरा नॉलेज हो गया होगा। Technical SEO में एक और पॉइंट आ जाता है कि आपको अपना साइट मैप अपडेटेड करना चाहिए। जैसे ही आप आपके पास में 100 पोस्ट कंप्लीट हो जाती है तो आपको साइट मैप अपडेट करना चाहिए। एंड 500, 1000, जितनी ज़्यादा आपकी ब्लॉग या website में पोस्ट क्रिएट होंगी उतनी टाइम आपको साइट मैप जनरेट करना चाहिए और फिर आपको अप्लाई करना चाहिए अपने ब्लॉग या website में, जिससे आपको इजीली अपडेटेड रहेंगे आपके आपके ब्लॉग और website के। जब साइट मैप अपडेटेड रहेगा तो आप इजीली उस पर google का क्रॉलर ट्रैक करेगा उस चीज़ को और इजीली फाइंड करके वो इंडेक्सिंग करेगा, फास्टली google पे रैंक करेगा। ये अच्छा इफेक्ट माना जाता है Technical SEO से रिलेटेड। Technical SEO के बारे में इस वीडियो में मैंने आपको डिस्कस कर दिया और जिससे आप इजीली समझ गए होंगे कि Technical SEO होता क्या है, इसको कैसे इम्प्रूव करना चाहिए, कैसे सॉल्व करना चाहिए, जिससे आप इजीली अपनी website को Technical SEO से and on page SEO, off page SEO से और Technical SEO से कंपेयर करके आप अपनी website को इम्प्रूव कर सकते हैं। क्योंकि Technical SEO जब आप अप्लाई करते हैं तो आपको major point, basic point on page SEO, off page SEO से अलग रहता है। Technical SEO में आपको सभी चीज़ प्रॉपर तरीके से अपनी website को डिज़ाइन करना एंड उसको एंड कंट्रोल करना एंड मॉनिटरिंग करना एंड ट्रैक करना google एनालिटिक के थ्रू, ये सब आ जाता है Technical SEO के थ्रू। कि आपकी website में विजिटर आ रहा है, कितने टाइम आपकी website में विजिट किया करना, जिससे आप उससे अच्छा कंटेंट डाल के यूज़र को अपनी website में एंड फास्टली रैंक करा सकते हो। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद। मैं blogger, WordPress and digital marketing से रिलेटेड आपके लिए रिसर्च करके न्यू न्यू कंटेंट लेके आता रहता हूँ। इसीलिए जो रेड कलर की सब्सक्राइब बटन है उसे दबाएं, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे मेरी लेटेस्ट वीडियो आपको नोटिफिकेशन में मिल जाएगी। और आपको जो भी डाउट हो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं आपके 100% हेल्प करूंगा। और मेरे को मोटिवेट करने के लिए एक लाइक तो करके ही जाएं। जय हिंद, जय भारत।